हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं sadhanapandey margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं बात करने वाली हूँ भाद्रपद मास की पूर्णिमा के बारे में। भाद्रपद मास की पूर्णिमा किस तिथि को पड़ रही है और जो विशेष लक्ष्मी प्राप्ति के उपाय मैं बताती हूँ वो आपको किस दिन करना है। और पूजा विधि, स्नान दान, आप जानते हैं pipalpuja बहुत ज़्यादा विशेष होती है पूर्णिमा, तो वो किस दिन आपको करना है। दोस्तों, बहुत विशेष जानकारी है क्योंकि कहा गया है कि हिंदू धर्म में पूर्णिमा और अमावस्या दो ऐसी तिथियां हैं जिनमें हर व्यक्ति को, हर सनातन धर्म से जुड़े हुए व्यक्ति को इन दो तिथियों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वैसे तो हर तिथियां महत्वपूर्ण होती हैं, लेकिन अमावस्या और पूर्णिमा बहुत ज़्यादा विशेष होती हैं। तो दोस्तों, अमावस्या तिथि में आपको क्या करना है, क्या-क्या चीज़ें ज़रूर करना है, आप तो जानते हैं कि सॉरी पूर्णिमा तिथि में आपको क्या करना है, कौन-कौन से काम ज़रूर करना है। पूर्णिमा तिथि इस बार कब पड़ रही है, तो देखिए पूर्णिमा तिथि प्रारंभ हो रही है 9 सितंबर को शाम को छः बजकर आठ मिनट पर। समाप्त कब हो रही है, तो 10 सितंबर को दो हज़-, दस सितंबर 2022 को दोपहर को तीन बजकर उनतीस मिनट पर। अब आप जानते भी होंगे, बार-बार इस चीज़ को मैं बताती हूँ आपको कि उदया तिथि की पूर्णिमा बहुत ज़्यादा विशेष होती है। जो लक्ष्मी प्राप्ति के उपाय मैं बताती हूँ वो आप किस दिन करेंगे वो भी मैं आगे वीडियो में बताऊंगी। और हाँ दोस्तों, आपको पूर्णिमा का व्रत किस दिन रखना है, तो ये तो आप जानते हैं कि जिस दिन चंद्रोदय हो, शाम के समय चंद्रोदय में अर्घ देना होता है चंद्र के उदय के बाद, तो ऐसे में 9 सितंबर को पूर्णिमा का व्रत रखा जाएगा और 10 सितंबर को स्नान दान की पूर्णिमा होगी, pipalpuja 10 सितंबर को होगी। तो विशेष सत्यनारायण की कथा जो आप कराते हैं वो 10 सितंबर को कराइए। बहुत ज़्यादा विशेष है 10 सितंबर की पूर्णिमा, क्योंकि उदया काल में जो पूर्णिमा होती है, सूर्योदय के समय जो पूर्णिमा होती है वो और अधिक विशेष होती है। तो अब आप समझ गए कि 10 सितंबर को पूर्णिमा का व्रत, पूर्णिमा का जो उपाय होगा वो किया जाएगा। देखिए, अब कुछ हमारी बहनों के मन में एक शक आता है भाई लोगों के कि जो उपाय मैं बताती हूँ वो हम जब रात्रि को पूर्णिमा नहीं है तो ऐसे में किस दिन करें। तो देखिए, बहुत विशेष आपका प्रश्न है, बहुत ज़्यादा विशेष है, इसलिए मैं ये चीज़ बता रही हूँ आपको कि यदि कभी-कभी शाम से ही पूर्णिमा, जैसे कि इस बार शुरू हो रही है 9 तारीख को 6 बजे के बाद, तो ऐसे में आप शाम को भी ये उपाय, रात्रि वाला जो उपाय जितने मैं बताती हूँ रात्रि वाला, वो आप दोनों ही दिन कर सकते हैं। उदया काल के दिन भी, यानी कि जो सूर्योदय काल की पूर्णिमा होती है उस दिन भी कर सकते हैं, रात्रि काल की पूर्णिमा। अब पूछें आप हमसे कि किस दिन ज़्यादा विशेष होता है करना, तो मैं यही कहूँगी कि जिस दिन सूर्योदय काल की पूर्णिमा होती है उस दिन बहुत विशेष होता है, तो आप उस दिन कर लें। और यदि आपको लग रहा है कि नहीं उस दिन कर सकते, किसी तरह की दिक्कत है, कहीं बाहर जाना है, तो उस दिन भी कर लें जिस दिन शाम को पूर्णिमा लग गई है।
दोस्तों, आप तो जानते हैं कि पूर्णिमा तिथि में लक्ष्मी नारायण की पूजा करने का बहुत ज़्यादा विशेष महत्व बताया गया है, क्योंकि पूर्णिमा तिथि जो है वो माँ लक्ष्मी को बहुत प्रसन्न प्रिय है। उनको बहुत ज़्यादा प्रसन्नता होती है यदि कोई भक्त पूर्णिमा की तिथि में माँ लक्ष्मी की आराधना पूजा नारायण के साथ करता है तो। आज के उपाय जो है विशेष फलदायी होते हैं और आज का जो, आज की जो पूर्णिमा है वो बहुत विशेष है दोस्तों। क्यों विशेष है? क्योंकि इस समय 16 दिवसीय महालक्ष्मी की आराधना का समय चल रहा है। इस काल, इस दौरान यदि हम कोई उपाय करते हैं तो जैसे लक्ष्मी पूजा के दिन आप कोई उपाय करते हैं शीघ्र फलीभूत होता है, ठीक उसी तरह की रात्रि है। तो क्या करना है इस पे भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले पूर्णिमा तिथि में जान लीजिए कि हर जो भी हिंदू धर्म से जुड़े हुए व्यक्ति हैं उनको पूर्णिमा के दिन देर तक नहीं सोना है। सुबह जग जाइए जल्दी और आप अपने घर की साफ सफाई जितनी हो सके कर लें। घर के मुख्य द्वार को धो लें, साफ कर लें, मुख्य द्वार पर स्वास्तिक बना लें। पुराने स्वास्तिक को अच्छी तरह से मलमल के कपड़े से, सूती कपड़े से साफ करके नया स्वास्तिक हल्दी गंगा जल रोली मिला करके बना लें। उसके बाद आप अपने घर में जितनी पूजा करते हैं वो कर लें। पूजा करने के बाद आज संभव हो तो आप भोलेनाथ के मंदिर ज़रूर जाएं। उनकी विशेष पूजा आराधना पूर्णिमा की तिथि में होती है, उनके मंदिर जाएं। और आप जानते हैं कि pipalpuja बहुत ज़्यादा विशेष होती है, तो pipalpuja का समय भी मैं आपको साथ-साथ बता दे रही हूँ। इस बार जो है 9 बजे से आप लगभग 10 बजे तक pipalpuja संपूर्ण कर लें। pipalpuja आपको हर पूर्णिमा अवश्य करना चाहिए। एक तो पितृदोष से मुक्ति मिलती है और लक्ष्मी नारायण का वास साथ-साथ पीपल में होता है, तो बिना कुछ किए हमें माँ लक्ष्मी का साथ मिल जाता है, उनकी कृपा मिल जाती है। तो पीपल में कच्चे दूध और कुछ मीठा डाल करके आज जरूर चढ़ाएं। परिवार में पितृदोष लगा हुआ है तो काले तिल, दूध और चावल मिलाकर पीपल पे अर्पित करने से बड़े से बड़े भयंकर से भयंकर पितृदोष से मुक्ति मिल जाती है। लेकिन हाँ, एक दो बार में नहीं मिलती है, लगातार साल दो साल ये प्रयोग करना होता है। लक्ष्मी नारायण की कृपा तो आपको स्वतः ही देखने को मिलती है यदि आप पूर्णिमा तिथि में ये काम करते हैं तो। हाँ दोस्तों, एक चीज़ मैं बताना भूल गई, आज पूर्णिमा की तिथि में जब भी आप स्नान करें थोड़ा सा गंगा जल डालकर जरूर नहाएं, क्योंकि आप जानते हैं कि गंगा जी में स्नान करना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, लेकिन संभव नहीं है कि हर बार हर तिथि में हम गंगा स्नान कर पाएँ। तो सबसे अच्छा है कि हमारे घर में गंगा जल होता है, दो बूंद बाल्टी में डालें, ऊपर से सादा जल डालें, हर हर गंगे बोलते हुए नहा लीजिए, आधे पाप आधे दुख कष्ट तो इसी तरह दूर हो जाते हैं। हाँ दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और आ, मेरा नंबर है जिस पे किसी भी प्रकार की ज्योतिषीय सलाह हो गई, जैसे कि कुंडली वगैरह दिखाना हुआ, तो आप इस नंबरों पे संपर्क करके दिखा सकते हैं। अब मैं बात कर रही थी कि आपको दान क्या करना है, तो देखिए आज के दिन हर व्यक्ति के घर से कुछ न कुछ दान जरूर निकलना चाहिए। सर्वोत्तम दान क्या होता है, तो अन्नदान सर्वोत्तम दान माना जाता है। तो अन्नदान में आप कम से कम एक नियम बना लें आप कि आज पूर्णिमा है तो एक व्यक्ति का भोजन हमारे घर से जाएगा।
ये भोजन आप मंदिर में भी दान कर सकते हैं, ज़रूरतमंद को दान कर सकते हैं। चावल, आटा, दाल, नमक, जो भी चीज़ें हों, बस एक टाइम के भोजन की कम से कम आप ज़रूर किसी मंदिर में दान कर दें, किसी ज़रूरतमंद को दान करें, लेकिन दान करें दोस्तों। देखेंगे आप इसका परिणाम कुछ दिनों तक, लगभग छः महीने सात महीने देखेंगे, घर में पाई पाई में बरकत आपको देखने को मिलेगी। इसलिए मैं कहती हूँ कि पूर्णिमा का बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, तो ये काम कर दीजिएगा। जो लोग अन्नदान नहीं कर सकते वो कम से कम दस रुपये ग्यारह रुपये ही किसी मंदिर में दान कर दे, किसी धर्मस्थल धर्मस्थल में दान करें। दान करना आपका कभी कम नहीं होता है, इस चीज़ को ध्यान रखिए। दान दान के साथ प्रायः हमारी धारणा जुड़ी होती है कि दान करने से हमारा धन कम हो जाता है, लेकिन दोस्तों शास्त्रों में अनेकों बार ये हमें देखने को मिला है कि दान करने से धन में वृद्धि होती है, धन के उप आ, हम उपभोग करते हैं, धन अपव्यय नहीं होता है। तो दान आज पूर्णिमा पे जरूर कर लीजिए। अब चलिए विशेष बात कर लेते हैं कि क्या लक्ष्मी प्राप्ति के लिए करना है। एक दीपक पीपल के पास जला दीजिएगा, शाम को जाकर के सुबह में जो है आ, वो दूध और गंगा जल या फिर साधारण जल जो मैंने बताया पीछे, वो करके pipalpuja कर लीजिएगा। आज के दिन जो भी घर में आपने कौड़ियों का प्रयोग किया होगा या फिर जो भी आपने पोटली बनाई होगी, आज निकालिएगा। जो भी लक्ष्मी जी गणेश जी की मूर्ति होगी आपको जो अपनी दिवाली पूजा में खरीदी थी, उस लक्ष्मी जी गणेश की विधि विधान से आपको पूजन करना है। तो देखिए बहुत बड़ा पूजा मैं नहीं बताऊंगी, एक लाल कपड़ा ले लीजिए, लक्ष्मी जी गणेश जी की जहाँ भी आपने मूर्ति रखी है, नारायण की मूर्ति भी वहाँ ज़रूर रखिए और रख करके जो कौड़ियाँ या फिर जो भी गोमती चक्र या फिर जो भी चीज़ें आपने रखी है लक्ष्मी पूजा की, आज उनको निकालिए। वहाँ गाय के घी का एक दीपक जलाइए, धूप बत्ती जलाइए और धूप बत्ती जला करके और माँ लक्ष्मी और श्री गणेश जी की लक्ष्मी नारायण के साथ पीले पुष्प, लाल पुष्प जो है माँ लक्ष्मी को चढ़ाइए, पीले पुष्प गणेश जी को, भगवान विष्णु को चढ़ाइए। चढ़ाने के बाद अक्षत फूल और रोली से, तो अक्षत विष्णु जी को मत चढ़ाइएगा, बाकी लक्ष्मी जी को जो भी कौड़ियाँ वगैरह आपने रखा है सब पे तिलक कीजिए माँ लक्ष्मी को मान करके। जो आपने पोटली बनाई है खोलने की आवश्यकता नहीं, ऊपर उसी कपड़े पे उसी पोटली पे आप तिलक कीजिए, सबको धूप दीप दिखाइए और दिखाने के बाद आपको आज बैठ जाना है और ग्यारह माला उस मंत्र का जप करना है जो आप पहले से जपते आए हैं। तो माँ लक्ष्मी का कोई मंत्र आप जप सकते हैं, ओम ह्रीं श्रीं नमः, ओम महालक्ष्मी च विद्महे विष्णु पत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्, या फिर मैंने पूर्व में एक सावर मंत्र बताया था, ओम नमो भगवती पद्म पद्मावती ओम ह्रीं ओम श्रीं ओम पूर्वाय दक्षिणाय पश्चिमाय उत्तराय सर्वदिशि धनम देहि देहि स्वाहा। डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा, मैं मंत्र डाल दूंगी, आप अपनी सुविधा के अनुसार उस मंत्रों का जप कर लीजिए। कम से कम आज जो है आप पांच माला और अधिक से अधिक चाहते हैं कि शीघ्र ऋण मुक्ति हो जाए, यानी कर्ज से मुक्ति मुक्ति हो जाए, घर में धन आए, समस्याओं से जो धन संबंधित समस्याओं से मुक्ति है, तो कम से कम ग्यारह माला किसी भी एक मंत्र का जप कर लीजिए।
ओम ह्रीम श्रीम नमः, बहुत छोटा मंत्र है, जल्दी से हो जाएगा। और वैसे अच्छा छोटे बड़े को मत देखिए, अच्छा ये होता है कि जो आप पूर्व से मंत्र जपते हैं उसी को जपिए, क्योंकि शास्त्रों में कहा गया है जपात सिद्धि, जपते जपते वो मंत्र आपके लिए सिद्ध हो जाता है और बहुत चमत्कारी ढंग से काम करने लगता है। तो ऐसा आज हर परिवार में ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि देखिए आज बहुत विशेष पूर्णिमा है, शनिवारी पूर्णिमा को बहुत विशेष पूर्णिमा मानी जाती है। तो उपाय शनिवार को कर सकते हैं, शुक्रवार को भी कर सकते हैं। ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। घर में आज खीर ज़रूर बनाइएगा, खीर बना करके माँ लक्ष्मी को भोग लगाइएगा, नारायण के साथ भोग लगाएं। और दूसरी चीज़ है कि आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होगा कि आज से श्राद्ध शुरू हो जा रहे हैं, तो आज से भोजन में क्या-क्या बनाना है, किस तरह की क्या तैयारियां करना है, क्या करना है, अगली वीडियो आ रही है तो श्राद्ध पक्ष से जुड़ी हुई वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आपके पूजा पाठ तभी व्यर्थ होते हैं जब आप पितरों को प्रसन्न नहीं कर पाते हैं। अप्रसन्न पितर कभी आपका कल्याण नहीं करते हैं। तो वीडियो इसके आगे मिलेगी, हो सकता है कि आज मिले, हो सकता है कल मिले। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी बताइएगा ज़रूर, अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक किया करें, क्योंकि आपके लाइक मुझे बहुत बड़ी प्रेरणा देते हैं। और हाँ, तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों जैसा देखते हैं मेरी वीडियो समय से आपको मिल पाती है, बहुत पहले नहीं दे पाती हूँ। तो यदि आप चैनल को सब्सक्राइब किए रहेंगे तो आपसे एक भी चीज़ छूटेगी नहीं, क्योंकि फिर आपके प्रश्न आते हैं कि हमने वीडियो को लेट देखा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो कैसी लगी बता दीजिएगा। मिलती हूँ इसी तरह के वीडियो के साथ। धन्यवाद।